आज के video में हम बात करेंगे एक ऐसे इच्छा पूर्ति मंत्र की जो आपकी रियलिटी को ही शिफ्ट कर देता है। इस मंत्र को मैं एक साल से अब फॉलो कर रही हूँ, जाप कर रही हूँ और इसने मेरी लाइफ में बहुत सारे मिरेकल्स किए हैं। अगर आप इसको फॉलो करते हैं तो ये आपकी लाइफ में भी बहुत सारे मिरेकल्स क्रिएट करेगा। तो जो लोग चैनल पर नए हैं उनके लिए मैं हूँ पूजा शर्मा और स्वागत है आपका Life Healer Advocate पर, जहाँ हम बात करते हैं spirituality, law of attraction and manifestation की। तो मैं जिस इच्छा पूर्ति मंत्र की बात कर रही हूँ वो एक मंत्र से ज्यादा एक अफर्मेशन है, एक ऐसी अफर्मेशन जिसको मैं लगभग एक साल से यूज कर रही हूँ और एक साल से यूज करने से इसके क्या रिजल्ट्स हुए हैं मेरी लाइफ में। मेरी लाइफ में बहुत सारे मिरेकल्स अट्रैक्ट हुए हैं, मेरी लाइफ में चीज़ें अपने आप मैनिफेस्ट हो जाती हैं। मैं बस अपनी वाइब्रेशंस को हाई करती हूँ, अपना पूरा पावर लगाती हूँ और वो चीज़ें मैनिफेस्ट हो जाती हैं लाइफ में, वो चीज़ें मेरी लाइफ में आ जाती हैं। बहुत ईजी है और बहुत आसान है, आप भी कर सकते हैं। इस इच्छा पूर्ति मंत्र को फॉलो करने के लिए आपको चार स्टेप्स को फॉलो करना बहुत ज़रूरी है। सबसे पहला होता है फीलिंग्स। जो भी आप करें, जो भी अपनी लाइफ में आप करें, उसके लिए आपको अपनी फीलिंग्स को उस चीज़ से कनेक्ट करना पड़ता है कि जब आप जो भी मैनिफेस्ट कर रहे हैं या ये जो भी चीज़ है अगर ये मैनिफेस्ट हुई तो आपको कैसा फील होगा, आपकी फीलिंग्स कैसी होगी उस वक्त ना, आपको क्या लगेगा, आप क्या अंदर से वाइब्रेट करेंगे, क्या फील करेंगे। सोचो कि अगर आप अपनी लाइफ में एक जॉब मैनिफेस्ट करना चाहते हो और वो जॉब आपने मैनिफेस्ट कर ली तो कैसा फील करोगे जब सैलरी आपके अकाउंट में आएगी हर महीने, जब आप अपनी मनचाही चीजों को सैलरी से खरीद पाओगे, आप अपनी विशेष को पूरा कर पाओगे, आप कपड़े खरीद पाओगे, आप बहुत सारी चीजें हैं जो उनको आप खरीदना चाहते हो वो आप ले पाओगे, तो आपको वो क्या फील होगा जब वो चीजें हो जाएगी। तो ऐसे ही फीलिंग कनेक्ट करनी है जो भी चीज करें उससे ना। फिर आता है थॉट्स। थॉट्स के प्रति अवेयर हो जाइए कि जो भी आप मैनिफेस्ट करना चाह रहे हैं उसको लेकर क्या थॉट्स आपके मन में आ रहे हैं, थॉट्स पॉजिटिव आ रहे हैं या नेगेटिव आ रहे हैं, ये आपको चेक करना है। अगर थॉट्स जो है नेगेटिव हैं तो उनको रिप्लेस कर दो पॉजिटिव थॉट्स से। जैसे सपोज करो कि आपको ये थॉट्स आता है कि ये जॉब पाना बहुत मुश्किल है, इस जॉब के लिए बहुत कॉम्पिटिशन्स हैं, मुझसे ज़्यादा, अ, जो क्वालिफाइड लोग हैं वो है, तो ठीक है, तो इस रिप्लेस को ऐसे करना है कि मेरे में बहुत सारी क्वालिटीज है, मैं अप-, इस जॉब को डिजर्व करती हूँ, मुझमें ये ये क्वालिटीज हैं जो इस जॉब को फुलफिल करने के लिए चाहिए और मैं डिजर्व करती हूँ इस चीज़ को। इस तरीके से आप रिप्लेस कीजिए, ठीक है। दूसरा, तीसरा आता है बिलीफ, कि जो भी आप कर रहे हैं उसके लिए हंड्रेड परसेंट बिलीफ रखें कि ये जब आपने किया है, मतलब आपने, आप पावरफुल सोल हैं, आप यूनिवर्स के बच्चे हैं प्यारे से, आपके अंदर नेविल गोडार्ड जैसे कहते हैं आप खुद भगवान हैं। जब आपके अंदर भगवान हैं तो बिलीव कीजिए ना कि जो आप करेंगे वो होगा मैनिफेस्ट। क्यों डाउट रखना है? डाउट रखना ही नहीं है। डाउट रखना मतलब उस भगवान पे डाउट करना, उसकी जो ये बनाई हुई सृष्टि है, ये जो चीजें चल रही हैं, इस पे डाउट करना, उसके साथ साथ खुद पे डाउट करना।
खुद पे डाउट जब आप करेंगे तो आप दूसरों में भी विश्वास नहीं देख पाएंगे, दूसरों को भी आप डाउट की नजर से ही देखेंगे। तो सोचिए जब आप डाउट से भरे रहेंगे तो बाहर भी आप वही एनर्जी वाइब्रेट करेंगे, तो आपको वैसी ही चीजें लाइफ में बाहर मिलेगी, ठीक है। फिर आता है एक्शन लेना। सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट होता है कि एक्शन लेना। जो भी चीज हम लाइफ में मैनिफेस्ट करना चाहते हैं उसके लिए एक्शंस लेना। लाइक आप अपनी लाइफ में आपका सोलमेट मैनिफेस्ट करना चाहते हैं, आपका लवर चाहते हैं, या आपके एसपी से चाहते हैं कि कमिटमेंट मिल जाए, तो पहले आपसे खुद से किए हुए कमिटमेंट्स को पूरा करना सीखिए। जैसे आपने खुद की ग्रोथ के लिए कुछ सोचा है तो आपने अगर वो नहीं किया है तो आप खुद ही अपने कमिटमेंट्स के पक्के नहीं हैं, तो आप वही वाइब्रेट करेंगे तो बाहर आपको कमिटमेंट मिलना इम्पॉसिबल है, ठीक है। जब आप प्यार मैनिफेस्ट करना चाहते हैं और आपके खुद के रिलेशनशिप, जो आसपास के रिलेशंस हैं आपके, आपके चाहे सिबलिंग से हो, आपके मम्मी से हो, आपके पापा से हो, आपके भाई बहनों से, फ्रेंड से, अगर गड़बड़ है तो जब आप अंदर से प्यार से थोड़े बहुत खाली हैं तो फिर आप सोचिए कि कहाँ से आपको प्यार मिलेगा, नहीं मिलेगा ना। देखो, सबसे पहले आपको जो भी चीज मैनिफेस्ट करनी है उसको पाने के लिए आपके अंदर लॉ ऑफ एम्प्टीनेस को जगाना होगा। अब ये लॉ ऑफ एम्प्टीनेस क्या है? मतलब कि अंदर से खाली करना पड़ेगा। जो भी चीजें भरी हुई है, नेगेटिव बिलीफ भरे हुए हैं, जो डाउट्स भरे हुए हैं, उनको खाली करो, उसके बाद पॉजिटिव चीजों को डालो, ठीक है। तो ये सब स्टेप्स हैं जो कि आप फॉलो कर सकते हैं आपके विशेष को मैनिफेस्ट करने के लिए। और अब मैं जिस महामंत्र की बात कर रही हूँ वो मंत्र है, एक अफर्मेशन है बहुत प्यारी सी, जिसको मैं एक साल से यूज करती हूँ। अफर्मेशन है कि मैं बहुत भाग्यशाली हूँ, क्या ये अद्भुत नहीं है कि मेरे बहुत सारे काम ईजिली और एफर्टलेसली हो जाते हैं, मेरी लाइफ में बहुत सारे मिरेकल्स हो रहे हैं, ठीक है। यही अफर्मेशन रोज सुबह उठते ही खुद से बोलो, कम से कम 11 बार बोलो, रात को सोने से पहले कम से कम 11 बार बोलो। फिर देखना अगर 21 दिनों के अंदर अपनी लाइफ ना बदलते हुए देखो तो मुझे बताना। आकर जरूर इस क-, वीडियो के कमेंट सेक्शन में कमेंट करके मुझे बताना कि क्या चेंजेस आपकी लाइफ में आए। I am sure कि आपकी लाइफ में बहुत सारे मिरेकल्स होने स्टार्ट हो जाएंगे, आपकी लाइफ बहुत पॉजिटिव हो जाएगी, ठीक है। इस महामंत्र को यूज करना है, ये आपके लिए बहुत बेनिफिशियल होगा। इसने मेरे लिए काम किया है तो ये आपके लिए भी करेगा, ठीक है। तो आज की वीडियो में इतना ही है, मैं मिलूंगी आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care, have a nice day.